सब कुछ चला गया हो, लेकिन फिर भी कौन सा ऐसा व्यक्ति है, ऐसे कौन से गुण जिसमें है कि उसे फिर जीवन भर आजीविका की चिंता रहती नहीं है। सबसे पहला गुण उसमें बताया कि जिसमें बढ़ने की शक्ति है। बढ़ने की शक्ति है यानी दुनिया ने गिरा दिया तब हारे नहीं, पर उठने का प्रयत्न नहीं करते तब हारे कहे जाते हैं। दुनिया में ठोकर लगी, गिर गए, गिरना बड़ी बात नहीं है, गिर गिर के तो चलना सीखता है व्यक्ति। तो गिर के कितने जल्दी आप उठ जाते हो और बढ़ने की शक्ति आगे है, चाहे कितने भी व्यवधान आवे। किसी ने पत्थर फेंका और मुड़ गए तो चलना नहीं सीखे, लेकिन किसी के फेंके हुए पत्थरों को जो ब्रिज बना के रास्ता पार कर लेता है उसको जीवन में कोई रोक नहीं सकता। हुँ? सबसे पहले जीवन में बढ़ने की शक्ति। दूसरा कहा प्रभाव। प्रभाव यानी उसकी स्वयं की ऐसी ऑरा जिसकी होती है कि जहां चाहे कैसी भी समस्या आ जाए उसको अपने ऊपर भरोसा हो कि नहीं, मैं फिर से करके दिखाऊंगा, मैं कर सकता हूं। चाहे समय ठीक नहीं था, चाहे परिस्थिति ठीक नहीं थी, लेकिन मेरे अंदर क्या क्षमता है मैं जानता हूं। उसको आगे कभी चिंता नहीं रहती। जो तेज जिसके अंदर है कि जो वास्तव में जो कहता है कर दिखाने की क्षमता उसके अंदर है। तीसरा, चौथा कहा पराक्रम, आगे कहा उद्योग। उद्योग यानी उद्यम, उद्योग यानी सतत पुरुषार्थ, सतत प्रयत्न। एक बार नहीं हुआ, दो बार नहीं हुआ, तीन बार नहीं हुआ, करते करते वो कार्य जरूर होगा। और पांचवा कहा दृढ़ निश्चय, जिसका ये दृढ़ निश्चय हो कि नहीं मैं ये करके दिखाऊंगा, तब उसे जीवन में कभी भी कोई समस्या नहीं रहती। ये बात यहां पे कही।